वर्ष 2013 के राश्ट्री घटनाक्रम, अंत्राश्ट्री घटनाक्रम एवं पुरस्कार तथा विज्ञान एवं प्रोध्योग्रिकी से संबंधित कुछ प्रेश्ण उत्तर प्रेश्ण, मानो संसाधन विकास मंत्राले ने राश्ट्री उच्चतर सिक्षा अभियान के तहट प्रत्यक राज को 22 नवंबर 2013 को उच्च सिक्षा शोध एवं गुणत्ता में सुधार के लिए कितनी राशी देने की घुष्णा की, उत्तर 120 करोड रुपए प्रेश्ण, भारत और रूस की सेना के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास इंद्रा अक्टूबर 2013 में विकानेर में किया गया, इस संयुक्त युद्ध अभ्यास की शुरुवार किस वर्श हुई थी? उत्तर 2005 में प्रेश्ण, सर्वोच न्याले ने केंद्री जाच ब्योरो CBI को असमेधानी करार देने वाले किस उच न्याले के फैसले पर 9 नवंबर 2013 को रोक लगा दी? उत्तर गुहांटी उच न्याले प्रेश्ण, कॉंग्रेस नेता रशीद मसूत की राजसभा की सदसिता इस किस अक्टूबर 2013 को तथा राश्टी जंतादल की अध्यक्ष लालु प्रिसाथ और जंतादल यूनाइटिड सांसत जगदीर शर्मा की लोगसभा की सदसिता 22 अक्टूबर 2013 को रद्द कर दी गई इन सांसितों की सदसिता उच्छ नेले के किस दिन के फैसले की आधार बर्द की गई उत्तर, 10 जुलाई 2013 के फैसले की अनुसार प्रेश्ण, अक्टूबर 2013 में रूस में भारत का अगला राजदूद किसे नियुक्त किया गया उत्तर, P.S. रागवन को प्रेश्ण, योजना आयोग ने 22 नवबर 2013 को बताया कि दो लेन राश्ट्री राजमार्ग पर योजनाओं के लिए नया माडल कंट्रेक्ट एग्रिमेंट M.C.A. तयार किया चारा है M.C.A. से सम्मंदित कथन सत्य कौन से है कथन हैं, दो लेन राश्ट्री राजमार्गों के निर्बान और प्रबंधन का काम दो अलग-अलंग कमपनिया करेंगी दूसरा कथन है, देश में सड़क प्रबंधन कमपनिया बनाई जाएंगी तीसरा कथन है निर्बाड कम्पनिया राजमार परियोजना का काम पूरा होने के पांच वर्ष बाद उसे 20 से 50 प्रतिशत लाप पर बेश सकेंगी ये तीनो ही कथन सत्य है प्रेश्न अब केंद्री सुषना आयोग में सुषना आयुक्तों की संख्या कितनी हो गई है उत्तर 10 प्रेश्न एयर माल्शल अरूप राहा को 29 अक्टूबर 2013 को भार्टी वायू सेना का अगला प्रमुक्त न्यूक्त गया गया भार्टी वायू सेना में राहा ने कब लड़ाको विमान के पाइलेट के रूप में कमिशन प्राप्त किया था उत्तर दिसमबर 1974 में प्रेश्न उत्तर न्याले की पहल पर 23 नवंबर 2013 को देश भर की अदालतों ने एक दिन में कितने मुकद्मों को निप्टारा कर किर्दिमान रच दिया उत्तर 35 लाग मुकद्मों को प्रेश्न ग्रिह मंत्राले के जनसंख्या विभाग द्वारा अक्टूबर 2013 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2001 से 2011 के दौरान कितने और शहरों में इसलम आवादी दर्ज की गई उत्तर 870 प्रेश्न केंद्र सरकार द्वारा पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों का फार्मूला तै करने के लिए डॉक्टर किरिट एस पारिक की अधिक्ष्टा में एक समीती का गठन किया गया था इस समीती ने अपनी संसुतियां 30 अक्टूबर 2013 को सरकार को सौब दी पारेक समीती की प्रमुख सिफारिशें क्या-क्या है उत्तर सबसिडी खत्म कर केरुसिन के दाम 4 रुपे प्रती रीटर बढ़ाया जाए सेकेंड इसके अलाबा सबसिडी वाले 9 सिलिंड्रों की संख्या को घटा कर चेकिया जाए तीसरा डी-बी-टी-एल का लाब पाने वाले परिवारों की संख्या सिमित की जाए प्रेश्ण लवंबर 2013 में आई-टी-बी-पी के नए महानीदेशक के रूप में किसने कारिभार समाला उत्तर सुभाश गुस्वामी ने प्रेश्ण पर्यावरण एवं वन मंत्राले ने अक्टूबर 2013 में गुजरात के तापी नदी से लेकर केरल के कन्या कुमारी तक फैले घने जंगलों, वन्जीवों और अंगीनत प्रचाती के वनस्पती से भरे पश्रमी घाट को पारिस्तितिक तोर पर अती सम्वेदन शील गोशित करते वे किन-किन गत्वीधियों को इस छेत में प्रतिवन्द कर दिया उत्तर, खननकारे को लाल श्रेडी के उद्योग लगाने एवं टाउन्शिप बनाने में प्रेश्ण ग्रेह मंत्राले के जनसंख्या विभाग द्वारा अक्टूबर 2013 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किन राज्यों केन सासित प्रदेशों में वर्ष 2011 इसलम आबादी नहीं थी उत्तर, मणीपूर तथा दमन एवं दीप में दाद एवं नगरहवेली में तथा लक्षदीप में प्रश्ण केंदरी कैबिनेट ने 7 नुवंबर 2013 को किन देशों के साथ वीजा अधित्याग समझावते को अनुमती दी जिससे भारती नागरिकों को इन देशों से कूटनितिक पासपोर्ट प्राप्त करने में सुलहपता होगी उत्तर पोलेड, स्लोवेनिया तथा लिथुआनिया प्रश्ण भारत के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग और चीन के प्रधानमंत्री ली केकियांग के बीच बीजिंग में 23 अक्टूबर 2013 को संपन वार्टा के बाद सीमा रक्षा सायोग सहीद किनकिन समझोतों पर हस्ताक्षर किये गए उत्तर सीमा पारी नदियों पर सायोग रेलवे आधुनी करण के लिए चीन से मदद वन जीवों और अन प्रतिवंदित पदार्थों की तसकरी से संबंदित गतिविधियों को साज़ा करना प्रेश्ण प्रशास्निक अधिकारियों के मनमाने तबादले के संबंद में उच्टम न्याले ने 31 अक्टूबर 2013 को एक महतपुण फैसला सुनाते वे केंद्र राजित था संगीच हित्रों को All India Service Conduct Rules के अंतरगत तीन मा के भीतर सिविल सिवकों के निश्चित कारेकाल तै करने का निर्देश जिया All India Services यानि Conduct Rules का संबंद किस वर्ष से है उत्तर All India Service Rules 1968 से प्रेशन भाट्टी रिजर्बैंक द्वारा डवंबर 2013 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसाद वर्ष 2013 में बैंकों ने भिहार में प्रतिव्यक्ति कितनी राशी कर जिरी उत्तर 4580 रुपए प्रेशन उच्चितम न्याले ने 30 अक्टूबर 2013 को दायर एक याचिका की सुनवाई के दोरान ये फैसला सुनाया कि निगम पार्षत लोग सेवकों की श्रेडी में आती हैं इस फैसले के अनुसार अब निगम पार्षतों पर लोग सेवकों पर लागू होने वाले किस अधिनियम के अंतरगत मुकर्बा चलाया जा सकता है उत्तर ब्रहश्चाचार निवारण अधिनियम 1988 के अंतरगत प्रैश्ण नवंबर 2013 में भारत के केंदरी जहाज रानी मंत्री जी के वासन कि किस देश की यात्रा के दोरान दोनों देश वर्तमान मंचों और बंदरगा से बंदरगा आदान प्रदान के द्वारा विचार विमर्ष बढ़ाने पर समत हुए उत्तर जापान प्रैश्ण प्रदान मंत्री डॉक्टर मनमोहन सींग की अद्यक्षता में 28 नवंबर 2013 को ही कैबनेट की बैठक में असम में विधान परिशद की स्थापना को मंजूरी दे दी गई प्रस्ताव के अनुसार असम विधान परिशद में कितने सदस्य होंगे उत्तर 42 प्रैश्ण कुवेद के प्रदान मंत्री शेक जाबर अल मुबारक अल आमद अल सवा की नवंबर 2011 में भारत की चार दीवसी राजकी यात्रा के दौरान कौन से महत्पुर समझौते किये गए उत्तर सजा यापता लोगों को भेजने सम्मंधी समझौता सकंड खेल, संस्कृती और सिक्षा के छेत्र में आदान प्रदान हेतु समझौता थर्ड उर्जा के छेत्र में दिर्ग अवदी आपूर्ती ठेके पर समझौता प्रेशन भारती मुल्की गारगी घोश को 21 नौमबर 2013 को किस देश में राश्पती के वैश्विक विकांस परिशद का सदस्य नियुक्त गिया गया उत्तर अमेरिका का प्रेशन पाकिस्तान के नए सेन्य प्रमुप के रूप में जनरल राहिल शरीफ ने 29 नौमबर 2013 को कारिभार संभाला जनरल शरीफ से संबंधित सत्य कथन कौन से हैं? कथन है 1976 में कमिशन प्राप्त राहिल की पोस्टिंग फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट की छटी बटालियन में हुई थी सेकेंड उनका जन 16 जून 1956 को क्वांटा के सेन्य परिवार में हुआ था थर्ड उन्होंने ग्यारवे इनफेंट्री डिविजन लहोग के प्रमुग के रूप में कारि किया ये तीनों ही कथन सत्य हैं प्रेश्ण श्रीलंका की राज़ानी कोलंबो में राश्र मंडल सदस्य देशों के शाष्णा अध्यक्षों का 22 तीन दिविसी सम्मेलन 17 नौवंबर 2013 को समाप्थो गया सम्मेलन के अंत में जारी एक परिपत्र में किनकिन बातों का उलेक था उत्तर समानता के साथ विकास पर जोड़ देते वे गरीबी उन्मूलन सेकेंड आपसी वैपार में व्रिद्धी थर्ड युवाँ से सम्मंदित मामलों पर एक साथ काम करने की आवशक्ता सम्मंदित उलेक था प्रेशन पाकिस्तान ने 5 नवंबर 2013 को सता से सता पर मार करने वाली कम दूरी की हल्फ 9 नस्र मिसाइल का सफल परिशन किया इस मिसाइल से सम्मंदित कथन कौन से सत्ते हैं? उत्तर फर्स्ट ये मिसाइल साथ किलोमिटर दूरी तक मार करने में सक्षम है सकेंड ये मिसाइल परवाडू हतिया ले जाने में सक्षम है थर्ड मिसाइल हत्व 9 का दूसरा नाम नस्र है प्रेशन बांगलादेश की एक विशेस अदालत ने 5 नुवंबर 2013 को बांगलादेश राइफल्स के 112 जवानों को बांगलादेश राइफल्स के 152 जवानों को मौत की सदा सुनाई इन जवानों को ढाका इस्थित बांगलादेश राइफल्स के मुख्याले में किस वर्ष में 73 लोगों की हत्या का दोशी करार देते वे ये सजा सुनाई गई है उतनर 2009 के अमेर्का ने पाकिस्तान को आतंगवाद विरोधी उपायों के लिए कितनी राशी देने की घोशना 21 अक्टूबर 2013 को की है उतनर 1.6 अरब डॉलर प्रश्न भार्टी दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के 27 नॉवंबर 2013 को दूरसंचार दर यानी टैरिफ 56 वा संशोधन आदेश 2013 और मुबाइल बैंकिंग सेवा की गुणमत्ना संशोधन नियमन 2013 जारी किया इस नियमन के अनुसार कौन सा कथन सत्य है कथन है वित्ति समावेश के तहट सभी दूरसंचार कंपनियों के लिए मुबाइल बैंकिंग सवाएं उपलब्द करानी की अनिवार बना दिया गया है सेकेंड यू एस एसडी आधारित मुबाइल बैंकिंग के लिए प्रती हंसांत्रण के लिए देर रुपे का अधिक्तम शुल्क ने दारित कर दिया गया है थर्ड मुबाइल बैंकिंग को उन लोगों तक पहुशना है जो बैंकिंग सेवा से अब तक वन्चित है ये तीनो ही कथन सत्य है प्रशन फोस पत्रिका द्वारा नवंबर दोजार तेरह में जारी एक रिपोट के अनुसार प्रमुख वैश्विक प्रोद्योग की कंपनी एपल विश्व का सरवाधिक कीमती ब्रांड है जिसका ब्रांड मुल्य 104.3 अरब डालर का है 56.7 अरब डालर ब्रांड मुल्य के साथ दूसरे इस्थान पर कौन सी कंपनी है मुत्तर Microsoft प्रशन विश्व बैंक और PwC द्वारा कंपनी कर संबन्दी एक रिपोर्ट नवंबर दोजार तेरह में जारी की गई टैक्स भुकतान वर्ष 2014 सूटी में भारत को किस इस्थान पर रखा गया मुत्तर 158 में इस्थान पर प्रशन भाट्टी रिजर बैंक ने 29 अक्टूबर 2013 को वित्वर्ष 2013-14 की दूसरे तिमाही की मौद्रिट नीती की समिक्षा करते वे अल्प अब्धी उधारी दर रेपो 0.25 प्रतिशत बढ़ा कर 7.75 प्रतिशत कर दिया वर्थमान में CRR दर कितनी है उत्तर 4 प्रतिशत प्रशन सिंगापुर के राश्पती टूनी टेन केंग याम ने भारती मूल के उध्योग पती मुली किवल राम चनराई को 21 नवंबा 2013 को दक्षर एशियाई प्रवासी भारती समुदाय का उत्कुरुष्ट सदस्से पुरसकार प्रदान किया मुली किस्वर्ष किवल राम समु के अध्यक्ष बने थे उत्तर 1992 में प्रशन गरावी गुचराद दो नेत्रत पुरसकार समारों में 27 नॉवंबर 2013 को किसे हैमर आवार्ड प्रदान किया गया उत्तर मलाला युस्फजई को काजियनान रियास को एवं शाजिया रमजान को प्रशन इस्त्री शक्ती नेट्वर्क ने नॉवंबर 2013 में किनकिन महिलाओं को इस्त्री शक्ती सम्मान के लिए चुना उत्तर इंटर एक्टिव थेटर की उशा गांगुली, पत्रकार विद्या, बल तथा मंगी देवी सकेंड मदुश्री दत्ना तथा पत्रकार उशा राय और कलाकार एंजुली एला मेनन को प्रेश्न वेवाहिक पोर्टर शादी डॉट काम द्वारा नॉवंबर 2013 में जारी एक सर्वेक्षन रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे अधिक प्रेरग व्यक्तित वाली महिला रानितिग्य सोनिया गांधी है इस कड़ी में दूसरा इस्थान किसे मिला उत्तर सुष्मार स्वराज को प्रेश्न प्रख्यात हिंदी साहित प्रोफेसर पर्मानन शिर्वास्तों का पांच निवंबर 2013 को निधन हो गया पर्मानन शिर्वास्तों से सम्मंदित कुछ कथन दिये गए हैं इसमें बताना कि इसमें सत्ते कौन से हैं कथन है प्रोफेसर शिर्वास्तों का जन 10 फरवरी 1935 को गोरगपुर जिले में हुआ था सेकेंड उन्हें वर्ष 2006 में व्यास सम्मान से सम्मानित किया था उन्होंने आलोशना पत्रिका का सम्मानित किया था उत्तर ये तीनों ही कथन सत्ते हैं प्रेश्ण अमेर्की स्वास्त छेत्र में उल्लेखनी योगदान के लिए किस भारती मुल्के अमेर्की डॉक्टर को 13 नमंबर 2013 को प्रतिस्ठित आउट स्टेंडिंग अमेर्कन बाई 24 पुरसकार दिया गया उत्तर राहूल जिंदल को प्रेश्ण मासकों में 9 नमंबर 2013 को संपन मिस यूनिवर्स 2013 सौंदर प्रत्योगिता में किसे मिस यूनिवर्स 2013 का खिताम मिला उत्तर गैबरिला इस्टलर को जो की वेनेजुला की है प्रश्ण प्रख्यात कुकरी विशिशग्य तर्रादलाल का निधन 6 नमंबर 2013 को हो गया उन्हें किस वर्ष भारत सरकार ने पद्वर्शी से समानित किया था उत्तर 2007 में प्रश्ण संयोक्त राश्ट्र फाउंडेशन और उनाइट नेशन एस्सोशेशन आफ द यू एस ए ने ने नवंबर 2013 में किन लोगों को ग्लोबल लेडर्शिप अवार्ज डिनर 2013 में समानित किया उत्तर बिहार की पोलियो कार करता मार्धा होंडे को पाकिस्तान की बाली का सिख्षा कार करता मलाला युस्फजई को और मानव इधिकार कर्मी एवं संयोक्त राश्ट में अमेरिका की प्रतिनीदी साम्था पावर को विश्व की नंबर वन महिला टेनिस खिलाडी सिरेना विलियम्स को डबलू टीए ने नवंबर 2013 में वार्श 2013 की सर्विस्टेस्ट महिला टेनिस खिलाडी घोशित किया वार्श 2013 में सिरेना ने कौन-कौन से ग्रेंड इसलेम खिताब जीते उत्तर फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन प्रेशन 24 नोहमबर 2013 को मेलबन में विश्व कप गॉल्फ टूर्णामेंट का खिताब किस ने जीता उत्तर जैसन डेने जोकी आस्ट्रेलिया के है प्रेशन रेड बुल के जर्मन ड्राइवर सेविस्टियन वेटल ने 24 नोहमबर 2013 को फार्मूला वन सत्र की अंतिम रेज ब्राजिल ग्राफ प्री जीत कर एक वर्ष में 13 जीत के माइकल शुमाकर के रिकार्ड और लगाता 9 जीत के अलबर्टू असकारी के रिकार्ड की बराबरी की अपनी केरियर में वेटल ने अब तक कितनी रेज जीती है उत्तर 39 प्रेश्ण विश्व के नंबर एक खिलाडी अमेरिका की सिरिना विलियम्स ने माहिला एकल के फाइनल में 27 अक्टूबर 2013 को किसे हराकर इस्तांबूल में डबलू टी ए चेंपियनशिप का खिताब जीत लिया उत्तर ली ना को प्रेश्ण बैंगलूर के चिन्ना स्वामी स्ट्रीडियम में 2 नवंबर 2013 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक दिवसी मैच में भारत के रोहित सर्मा ने 12 शतक लगा कर क्या-क्या किर्थिमान इस्थापित किया उत्तर रोहित शर्मा विश्व के तीसरे बल्ले बाज बन गए जिन्होंने एक दिवसी मैचों में 12 शतक लगाया सेकेंड रोहित शर्मा 16 शक्कों का विश्व रिकार्ड बनाये थर्ड उन्होंने 491 रन बनाकर दुपक्षी सीरीज में रनों का विश्व रिकार्ड बनाया प्रेश्ण भारत ने 8 नौवंबर 2013 को उडिसा तरड़ परिक्षण रेंज से परमाणू छमता संपन बलेस्टिक मिसाइल अगनी एक कांसफल प्रयोगिक परिक्षण किया इस मिसाइल की मारक छमता कितनी है उत्तर 702 मीटर प्रेश्ण भारती सीना ने 9 नौवंबर 2013 को बंभोस सूपर सोनी क्रूज मिसाइल के एक आधुनिक संस्करण का सफल परिक्षण राजिस्थान के पुक्रण में किया इस मिसाइल से सम्मंदित सत्य कथन कौन से हैं? कथन है 1.290 किलोमिटर की दूरी तक मार करने में सक्षम है ब्रमोस मिसाइल 2.2.8 मैक की गती से भरती है उडान, 300 किलोग्राम आयुद ले जाने में सक्षम है थर्ड, सेना के आयुद भंडार में मिसाइल की दो रेजिमेट शामिल तीसरी पर काम चल रहा है उत्तर, उप्योग तीनों ही कथन सत्य है प्रश्न, नौसेना प्रमुक एड्मिरल देवेन कुमार जोशी ने आंधर प्रदेश के विशाखा पटनम इस्तित नौसेना हवाई अड्डे पर 6 नवंबर 2013 को अतिधिक जेट ट्रेनर विमार हॉक 132 को नौसेना के बेडे में शामिल किया जेट ट्रेनर विमार हॉक 132 के संदर में कौन सा कथन सत्य है उत्तर, फर्स्ट, ये चौती पीडी का अत्याधुनिक जेट ट्रेनर विमार है जो अत्याधुनिक और एडवांस्ट नविगेशन सिस्टम प्रणाली से लेस है इस विमान में 2 सीटे हैं थर्ड, या एक बहुत देशी विमान है जिसमें एक रोल्स रॉयल एडोर म के 871 इंजन लगा हुआ है उत्तर, उप्योग तीनों ही कथन सत्य है प्रश्ण, अक्टूबर 2013 में वैज्ञानिकों ने प्रित्वी से लगभग 22,000 प्रकाश वर्ष दूर ओफिश यूस नाम अक्तारमंडल में एक ब्लैक होल को खोजा इस खोच के संदर में कौन सा कथन सत्य है उत्तर, फर्स्ट, जिस ग्लोबुलर क्लस्टर में इस ब्लैक होल को दिखा गया उसे M62 के नाम से जाना जाता है सेकंड, M62 ग्लोबल क्लस्टर ओफिश यूस नामक तारमंडल में एक सित है थर्ड, ये खोज Michigan State University की वैज्ञानिकों के नेतरत में खगोल विदों की टीम द्वारा की गई है उत्तर, उप्योग तीनों ही कथन सत्य है प्रश्ण, अक्टूबर 2013 में चर्चित आर्किटिक 30 से सम्मंदित कौन सा कथन सत्य है कथन है, भारत द्वारा निर्मित अत्यादुनिक शोध केंडर सेकेंड, इस्पेंद द्वारा निर्मित विश्व का सबसे शक्तिशाली बर्व काटने वाला पोर्थ थर्ड, रूस्त था नीदरलेंड के मद ग्रीन पिस शिप के 30 हदस्यों की गिरपतारी को लेकर उत्पन विवाद, फोर्ट, अंडार्टिका का वह स्थल जहां प्लेटिनम के विशाल भंडार मिलने का अनुमान है उत्तर, इसमें कथन थर्ड, यानि की रूस्त था नीदरलेंड के मद ग्रीन पिस शिप के 30 हदस्यों की गिरपतारी को लेकर उत्पन विवाद, कथन सत्य है संयुक्त राज संकी, Agencies Food and Agriculture Organization, FAO, The International Food for Agriculture Development, तथा World Food Programme, द्वारा अक्टूबर 2013 में जारी रिपोर्ट, State Bank, State of Food Insecurity in the World, 2013 के अनुसार, विक्सी देशों में लगबक कितने लोग को पोशित हैं, उत्तर, 15.7 मिलियन लोग एक सुषना, अनिता शर्माद्वारा धनांकित, IAS में से संबंधित, Study Material जैसे Constitution, History, Geography, Science and GK Topics पर नोट की CD या DVD प्राप्ट करने की जानकारी के लिए मेल करें, मेल आइडी है, V-O-I-C-E-F-O-R-B-L-I-N-D यानि, VoiceForBlind at TheRateOfGmail.com धन्यवाद M-C-E तैयार किया जारा है, M-C-E से संबंधित कथन सत्य कौन से हैं? कथन है, दो लेन राष्ट्री राजमार्गों के निर्वाण और प्रबंधन का काम दो अलग-अलंग कम्पनिया करेंगी, दूसरा कथन है, देश में सड़क प्रबंधन कम्पनिया बनाई जाएंगी, तीसरा कथन है, निर्वाण कम्पनिया राजमार्ग परियोजना का काम पूरा होने के पांच वर्ष बाद उसे 20 से 50 प्रतिशत लाप पर बेश सकेंगी, ये तीनो ही कथन सत्य हैं, प्रेश्ण, पांच नए सुषना आयुक्तों, मंजुला पराशर, येशो वर्धन आजार, शरत सब्बरवाल, म. खान यूसिफी और M. श्रीधर आर्चुल ने 22 नवंबर 2013 को शपत ली, अब केंद्री सुषना आयोग में सुषना आयुक्तों की संख्या कितनी हो गई है, उत्तर, दस, प्रेश्ण, फैसले पर 9 नवंबर 2013 को रोक लगा दी, उत्तर, गुहांटी उच्छे नियाले, प्रेश्ण, कॉंग्रेस नेता रशीद मसूत की राज्य सभा की सद्धिस्ता, इस किस अक्टूबर 2013 को तथा राश्टी जन्तादल की अध्यक्ष लालू प्रिसाथ और जन्तादल युनाइटिड सांसत जगदी शर्मा की लोकसभा की सद्धिस्ता, 22 अक्टूबर 2013 को रद्ध कर दी गई, इन सांसिदों की सद्धिस्ता, उच्छे नेले के किस दिन के फ प्रेसले की अनुसार, प्रेश्ण, अक्टूबर 2013 में रूस में भारत का अगला राजदूद किसे नियुक्त किया गया, उत्तर, P.S. रागवन को, प्रेश्ण, योजना आयोग ने 22 नवंबर 2013 को बताया कि दो लेन राश्टी राजमार्ग पर्योजनाओं के लिए नया मा अडल कंट्रेक्ट एग्रिमेंट दार्थों की कीमतों का फार्मूला तैं करने के लिए, डॉक्टर किरिट एस पारिक की अधिक्षता में एक समीती का गठन किया गया था, इस समीती ने अपनी संस्तुतियां 30 अक्टूबर 2013 को सरकार को सौब दी, पारिक समीती की सिफारिशें क्या-क्या है, उत्तर, सबसिडी खत्म कर केरुसिन के दाम 4 रुपे प्रती रीटर बढ़ाया जाए, सेकेंड, इसके अलावा सबसिडी वाले 9 सिलिंड्रों की संख्या को घटा कर चे किया जाए, तीसरा, डी, बी, टी, अल का लाप पाने वाले परिवारों की संख्या सिमित की जाए, प्रेश्ण, लवंबर 2013 में ITBP के नए महानीदेशक के रूप में किसने कारिभार समाला, उत्तर, सुभाश गुस्वामी ने, प्रेश्ण, पर्यावरण एवं बन मंत्राले ने अक्टूबर 2013 में गुजरात के तापी नदी से लेकर केरल के कन्या वर्ष 2013 के राश्ट्री घटनाक्रम, अंतराश्ट्री घटनाक्रम एवं पुरस्कार तथा विज्ञान एवं प्रोध्योग्रिकी से संबन्दित कुछ प्रेश्ण उत्तर मानो संसाधन विकास मंत्राले ने राश्ट्री उच्टतर सिक्षा अभियान के तहत प्रत्यक राज को 22 नवंबर 2013 को उच्ट सिक्षा शोध एवं गुणत्ता में सुधार के लिए कितनी राशी देने की घुष्णा की उत्तर 120 करोड रुपए प्रेश्ण भारत और रूस की सेना के बीच संयुक्त युद्ध अभ्यास इंद्रा अक्टूबर 2013 में विकानेर में किया गया इस संयुक्त युद्ध अभ्यास की शुरवान किस वर्श हुई थी उत्तर 2005 में प्रेश्ण सर्वोच न्याले ने केंद्री जांच ब्योरो CBI को असमयधानी करार देने वाले किस उच न्याले के एर माल्शल अरूप राहा को 29 अक्टूबर 2013 को भार्टी वायु सेना का अगला प्रमुक्त न्यूक्त गया गया भार्टी वायु सेना में राहा ने कब लड़ाको विमान के पाइलेट के रूप में कमिशन प्राप्त किया था उत्तर दिसंबर 1974 में उत्तर न्याले की पहल पर 23 नवंबर 2013 को देश भर की अदालतों ने एक दिन में कितने मुकद्मों को निप्टारा कर किर्दिमान रच दिया उत्तर 35 लाख मुकद्मों को ग्री मंत्राले के जनसंख्या विभाग द्वारा अक्टूबर 2013 में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2001 से 2011 के दौरान कितने और शेहरों में इसलम आवादी दर्ज की गई उत्तर 870 प्रेश्ण केंदर सरकार त्वारा पेट्रूलियम पद्वारा अक्टूबर